आपका सारा जो मांग है लोक्तांत्रिक प्रोसेस है पारदर्श्या को लेकर वो बीपीएसी के बाद विहार में खत्म हो जाता है बीपीएसी से नीचे की परिच्छा में जैसे मन करेगा आयूग वैसे परिच्छा लेगा इस तरह जल देना हो ऐसे जल दिया जाएगा अगर हम भी अगर हम यह कहें कि हम question नहीं देंगे हम omr sheet नहीं देंगे answer की नहीं देंगे तो हमने कई चीज़ों को पर्दे के पीछे ढखेल लिया और अगर हम पर्दे के पीछे ढखेल देते हैं तो पर्दे के पीछे क्या हो रहा है कि इस सीन प्रमुखायोग है दरुबा की करने वाला बीपी एससी सिपाहियों की भर्ती करने वाला केंद्रिये चैन पर सथ सिपाही भर्ती और क्रमचारियों की भर्ती करने वाला विहार क्रमचारी चायना इनके द्वारा देखा जाये तो पारदर्शिता के छेत्र में कुछ भी ऐसा नहीं किया जाता है जिससे छात् बहुत ही पिडिकल एलिमेंट और वो ट्रांस्पेरेंसी जितना अधिक सरीक रहेगा उतना आपका सिस्टम कुछ भी नहीं है आपके पास कोई भी चीज आपके एड़िट कार्ड के आलावा आए उसक द्वारन नहीं दिया जाता है और यही कारण है कि सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब इनके परिक्षाओं पर किया आया ना है बीपीए सी देखें आप हर एक चीड एक्जामिनेशन के बाद आपके OMR 6 एंसर की एंसर की पर अपत्ती आपका उसके बाद पाइनल एंसर की रिजल्ट आने के बाद आपका OMR 6 मेंस का बिना चेक किया हुगा कोपी चेक किया हुगा कोपी छेद तो सिस्टम में कई ठेड और कई छेद जो जैसे मैंने कई अफसरों परसाद आपके हुगार आप सुन रहा है मैंने पहले लिए इस प्रस्ट किया है कि परसे के सामने जो काम होता है वो सब को दिखता है और इसमें आप अच्छा भूच कर सकते हैं सब्संतुस्ट भी हो जाएं लेकिन उससे बात नहीं बनती है नमस्कार आप देख रहा है दा भी हाट आप मैं हूं आदेश कुली कल बीपीएसी के द्वारा सिच्छक बहाली के परणाम घोसित किये जाने की सुरुवात हो गई आप मता दे कि परणाम घोसित करने से पहले आयोग के द्वारा एक प्रेस कॉन्फरेंस का घोसना किया गया और उसमें अध्यक्ष महोदय सचीव बीपीएसी और परिच्छानी अंतरक टीरी तीनों लोग मवजूद थे और बताया गया और आपने देखा भी कि कैसे 15 दिनो के अंदर में कितना लंबा चौड़ा दुनिया का सबसे बड़ा पहाली का परणाम घोसित किया जा रहा है उसी दौरान प्रस्म किया गया बीपीएसी से पारदर्चिता को लेकर चीटिंग को लेकर पेपर लिग को लेकर तो आयोग का साफ साफ कहना था कि अब पेपर आयोग में इतिहास बन गया यानि कि पिछले एक देर सालों से पेपर लिग कि कोई संभावना नहीं है नहीं कोई सुचना है और उस समय अध्यक्ष महोदय ने एक चीज कहा कि आप जितना ज्यादा पारदर्चि व्योस्था को रखते हैं उतना ही कम भरष्टाचार का समस् आपका उसके बाद फाइनल एंसर की रिजल्ट आने के बाद आपका मैंस का बिना चेक किया हुआ हुआ कोपी एट्टु जेट चीज़ इवन की आपको कोई समस्या है तो उसके लिए सिकायत निमारन कोस्त जो है उसका भी गठन किया गया जहां पर आप अपने सिकायतों को बता सकते हैं लेकिन अगर हम यही देखें फिलाल देखें तो बिहार में 17 दिसंबर को ही दरोगा का परिच्छा हुगा परिच्छा के बाद कोश्चन पेपर का फोटो वाइरल हुगा जिसको लेकर छात्र ये आरोप लगाते रहें कि जब परिच्छा केंदर पर मुबाइल जाने आईलाव नहीं होता है कोश्चन पर मिलता नहीं है ऐसे में फोटो की वागिया और हमेशा से लंबे समय से चात्रों की मांग रही है कि विहार के जो अन्य आयोग हैं तीन प्रमुख आयोग हैं दरोगा की भर्ती करने वाला बीपी एस सी सिपाही और क्रमचारी ओं की भी ऐसा नहीं किया जाता है जिसे चात्रों को विश्वास हो की भरती प्रक्रिया जो है वह इमांदारी से चल रही है पारदर्सिता के नाम पर कुछ भी नहीं है आपके पास कोई भी प्रूफ कोई भी चीज आपके एड़्विट कार्ड के अलावा आयोग के द्वारा नह कि ऐसा कोई भी दरोगा का एक्जाम नहीं हुआ जिसमें कोई ना कोई गड़वड़ी नहों मामला कोट में न पहुंचे कहें तो पूरी तरह से मामला जो है वो तहस महत हो जाता है छात्रों का एक दम से विश्वास नहीं होता है बताइए आप हम लोग पढ़ते हैं तो हर ए हर एक लोगों नर्शरी से लेकर में तक जितना भी वो परिच्छा दे सभी क्या कोउस्चन पर पढ़ दिया जाता है उसके बाद जो है उसका एंसर की बताया जाता है सिक्षकों के द्वारा अगर आप जाएं पूछे तो कि इसका क्या उत्तर होना चाहिए इसके अलागव पर नहीं दिया जाता है पता नहीं यह समझ नहीं आता है क्यों नहीं दिया जाता है कोश्चन पर आप नहीं देते हैं इस्टुडेंट कोपी जो कारवन कोपी आप रंगवाते हैं क्यों रंगवाते हैं इसका मतलब कि आप जो है कानुनी रूप से अपना पक्ष मजभूत करते हैं कि अगर मामला कोट बेजाएगा तो हम बोलेंगे कि हाँ इनको दिया गया है पुरूफ है यह लेकिन छात्रों को मिलता नहीं जारी करते हैं प्राफतांक आप नहीं बताते हैं रैंक आप जारी नहीं करते हैं कैसे विश्वास कर दे कोई छातर की सब कुछ सही हो Samyầy जबकि बीया सस्थि में नजाने कितने ऐसे मामने हुए यहां, जिस में गरबडी के कि पीर आफ स्ट्रोंग रूम में गरबड़ी की आवम्डेंस मिले हुए हुए है, अध्यक्स जेल गया हुए हैं…. सची उजल गया हूँ है पेपर लिग जैसी गरबड़ी को लेका आखिर छात क्यों नब आप पर आविस वास करें आप देखिए पहले कि दरोगा का 2446 आपको बहाली याद होगा इसी तरह छात जो है कई बार नजाने कई बार पटना की सरकों पर धरना पदरसन किये लाठी च चला फिर से आपको बताएं जफ्तारियां हुई कई चात्रों की बावजूद इसके दरोगा आयूग सस्यमस्त नहीं हुगा कहने का मतलब है कि आपका सारा जो मांग है लोक्तांत्रिक प्रोसेस है पारदर्सिता को लेकर वो बीपीएसी के बाद बिहार में खत्म हो जाता ह बीपीएसी से नीचे की परिक्षा में जैसे मन करेगा आयूग वैसे परिक्षा लेगा जिस तरह रिजल्ट देना हो वैसे रिजल्ट दिया जाएगा आपको न कुछ जानने का अधिकार है नहीं कुछ देने का यह लेने का अधिकार है मिस कहने का मतलब है कि आप आठी या सीखना चाहिए कि परिच्छा कैसे लिया जाता हो और अध्यक्ष महोदय का कल का कहना कि जितना आप ज्यादा परदर्सित रखेंगे बहुता को उतना ही ब्रश्टाचार का मामला कम होता है ब्रश्टाचार के ओसर कम होते हैं लेकिन इन आयोगों में तो इसका मतलब ब्रश् आयोग के द्वारा क्यों नहीं दिया जाता है को यह रहे ब्ल है योवकों कडिया जाता है जाता है, क्यों नहीं दुने डाना जाता है और जो बाहर होते हैं उनका पूरा परिख्षा बिवास्था से मोभव होता है और ये कभी भी सही नहीं है आयोग के लिए एक lucky draw की तरह ये विवास्था मानने लगे है। छात्र स्थात्र की आरोप लगते हैं तरह ऐसे ऐसे आरोप जो कि सही नहीं है नहीं लगने चाहिए तो आसा हम करेंगे कि इन आयोग के द्वारा BPSC से सिख्छा लिया जाया आपने दरोगा आयोग ने तो कमांड कंट्रोल डूम बनाया लेकिन BPSC के द्वारा और भी काम किये जाते हैं इससे आप असानी से कर सकते हैं उन्हें कमसे काम को भी करना दूसरा बहुत अलगाया होगा इसके बाद का चाहिए कारण यह है कि हम बहुत सारे आंदुल में च्छातरों ने बताया है कि उनका कड़ाउट से आधिक उन्होंने सही किया बाऊजूद ने नहीं आया उनसे कम सही करने वालों का रिजलट आ गया और उनकी बातों को सही क नहीं जाता है अगर वो गलत तो आपको वे उस्ता रखना चाहिए ताकि आप बोल सके के कल को कि नहींद के द्वारा दिया गया बैयान गलगता है या फिर ये आयोग की छोई को धुमिल करना चाहते हैं। लेकिन आयोग के द्वारे जब कुछ दिया ही नहीं जाएगा तो ऐसे आरोफ लगते रहेंगे, बिरोध होते रहेगा और आपके हर एक कारेपड़नारी पर लोग ओली उठाते रहेंगे। कोई मानने को तैयार नहीं आभी के समय में बता दूमें आपको कि दरोगा में पेपर लिख नहीं हुआ है। जबकि आपको बता दे कि अभी तक कोई भी पेपर लिख का प्रूफ नहीं मिला है। जो समय की बाते की कही जा रही हैं, जो कि 9, 13 में जो आया था उसको लेकर भी कि कि वो जो है है गलत है उभी धैन्स नहीं है तो अएसे में लेकिन सारा कोई जवान पर यहीं गिद्र विश्वास कि विश्वास्व नहीं है कि कि दिरए की विश्वास होता ही नहीं है काल हित में नहीं तो कम सकम आयोग हित में ही कि आयोग की गरिमा विश्वस्वास करें आम लोग भी आप पर विश्वास करें इसके लिए आप गवस्था को पारदर्थी बनाएं वरना एक दिन ऐसा आएगा कि आप लाख कुछ कहते रहेंगे अपना हो सकता ऐसा सिच्वेशन देना चाहें दोग विश्वास ही आप पर न करें तो गुजारी से बहुस्थाओं को बदला जाए बीपी एस चिस चिस चिखा जाए कि कैसे परिछारी आ जाता है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया लाइक सेर करें हमार चानल दब यहां टॉप को स